क्या मंजीत जी भी हमारे साथ बने हो? मंजीत जी, नीतीश कुमार जी आए, ये तो ऐलान कर दिया कि मैंने इस्तीफा दे दिया, लेकिन वजह थोड़ी साफ नहीं कर पाए। हमें ऐसा लग रहा था, हमारे सहयोगी कह रहे थे, उसके बाद हमने फैसला लिया। वजह क्या है, थोड़ा क्लियर बताएं ना, स्पष्ट बताएं ना JDU कि आप इस्तीफा दे रहे हैं, आरजेडी का साथ छोड़ रहे हैं तो क्यों?
नहीं, हमने तो स्पष्ट कहा और मुख्यमंत्री जी ने भी अपने संक्षिप्त बयान में ही स्पष्ट बता दिया कि हम यहाँ कंफर्टेबल फील नहीं कर रहे थे। हमने इंडिया अलायंस बनाया था, लेकिन इंडिया अलायंस में कहीं कुछ काम नहीं हो रहा था और उस बात को लेकर तकलीफ यहाँ भी महागठबंधन में थी, तो उससे बेहतर था इससे निकल जाना। मुख्यमंत्री तो साफ-साफ उन्होंने इशारा किया और मुख्यमंत्री के प्रयास से ही इंडिया अलायंस बनी थी, यहाँ पटना से लेकर बेंगलुरु से लेकर महाराष्ट्र तक। लेकिन कांग्रेस पार्टी ने उस पर कोई ध्यान नहीं दिया और लगातार लालू प्रसाद यादव यह कहते थे कि कोई अभी जल्दीबाजी नहीं है, सीट शेयरिंग का को कई बातों को लेकर तकलीफ थी मुख्यमंत्री जी की। और जो लालू प्रसाद यादव के अंदर अहम था, अहंकार था, tejashwi yadav के अंदर था, जिसके कारण यह आज महागठबंधन समाप्त हो गया।
नहीं, आप इंडिया अलायंस की वजह तो ठीक बता रहे हैं, हो सकता है वहां पे नीतीश कुमार जी को प्रधानमंत्री का चेहरा नहीं बनाया इसलिए उन्होंने वहां का साथ छोड़ दिया, लेकिन लालू जी अहम है, अहंकारी हैं, ये आपको पिछली बार पिछली बार नहीं समझ आया था जब आपने महागठबंधन की सरकार बनाई थी, उनके साथ चुनाव लड़ा था।
लेकिन नीतीश कुमार जी कभी प्रधानमंत्री के उम्मीदवार नहीं रहे और मुख्यमंत्री जी कभी यह नहीं कहा कि मैं प्रधानमंत्री का उम्मीदवार हूं।
मंजीत जी, मैं कह रहा हूं ये पिछली बार आपको समझ नहीं आया था, इससे पहले भी महागठबंधन की सरकार बनी थी, तब भी आप उनके साथ सत्ता में आए और फिर दोबारा BJP के साथ चले गए थे, तब समझ नहीं आया था कि लालू जी अहंकारी हैं या आरजेडी के साथ मिलकर हम कभी काम कर ही नहीं सकते हैं। ये अब क्यों समझ आया जब लोकसभा चुनाव नजदीक है?
देखिए, राजनीति में समय परिस्थितियां आती हैं और जब इस तरह की परिस्थितियां महागठबंधन की सरकार जिसमें लालू प्रसाद यादव हैं उन्होंने उत्पन्न किया और इस कारण इस तरह के निर्णय लेने पड़े। और हमने इंडिया अलायंस बनाया था, उसके सूत्रधार नीतीश कुमार जी थे और लगातार से इंडिया अलायंस बनाकर वह देश में एक अलायंस लाना चाहते थे।
कि क्या लालू जी ने क्या किया, यही तो जानना चाह रहे हैं ना, वो खुलकर कुछ बोले नहीं है कि ऐसा क्या किया है लालू जी ने, आरजेडी ने, कि आपने उनका साथ छोड़ दिया।
बात नहीं सुनी गई, बात नहीं मानी गई। स्वाभाविक तौर पर मुख्यमंत्री जी ने आज भी कहा।
ठीक है, मैं रोक रहा हूं आपको। तस्वीर तस्वीर हम दिखा रहे हैं दर्शकों को, ये आज बिहार की सियासत की या देश की सियासत की बड़ी खबर है। नीतीश कुमार जब राज्यपाल से मिले, बिहार के राज्यपाल आर्लेकर से, उन्होंने उनको इस्तीफा सौंपा है, यानी जो अटकलें थी, जो अफवाहें थी, वो अब सब खत्म हो गई और वो सब सच साबित हुई हैं। नीतीश कुमार ने आरजेडी का दामन थामकर, दामन छोड़कर BJP का दामन थाम लिया है, एनडीए में शामिल हो गए हैं। थोड़ी देर बाद समर्थन पत्र लेके तमाम सहयोगी दलों से वो एक बार फिर सरकार बनाने जाएंगे। ये तस्वीर आज की सियासत की सबसे बड़ी तस्वीर हम कह सकते हैं। एक बार फिर सीधा रुक करते हैं, हमारे साथ सौरभ बने हुए हैं। सौरभ, जरा बताएं अब अगला घटनाक्रम रहना क्या है, क्योंकि नीतीश कुमार जी आए, ये तो बता दिया कि इस्तीफा दे दिया।